नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि arvind kejriwal ने एक ट्वीट की है जहां पर साफ तौर पर समझ आ रहा है कि जिस तरीके से उनके नेता और मंत्रियों को गिरफ्तार किया जा रहा है और Manish Sisodia पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है, उससे arvind kejriwal काफी ज्यादा बौखला गए हैं। विपक्ष के नेताओं पर ED द्वारा कार्रवाई और जिस तरीके से भ्रष्टाचार का खुलासा हो रहा है, उससे भी arvind kejriwal बौखलाए हुए हैं। आखिर क्या ट्वीट किया है arvind kejriwal में और इसने arvind kejriwal के इस ट्वीट पर क्या कुछ प्रतिक्रिया आ रही है, इसके बारे में भी आइए हम जरा विस्तार से बात करते हैं। बता दें, Delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने ट्वीट करके लिखा, ये लोग देश भर में नेताओं को गिरफ्तार कर रहे हैं, व्यापारियों पर रेड कर रहे हैं, उद्योगपतियों पर रेड हो रही है, आम लोगों को धमकाया डराया जा रहा है, पर इन्होंने अपने किसी दोस्त के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया। अब परिवारवाद और दोस्तवाद बंद होगा, केवल भारतवाद होगा। तो यहाँ पर उनका कहने का मतलब है कि देश भर के नेताओं को गिरफ्तार करें। अब इसमें हम आपको नेताओं की लिस्ट बताते हैं जिन नेताओं की तरफ ये इशारा करने की कोशिश कर। सबसे पहले इनके कट्टर ईमानदार नेता Satyendra Jain की गिरफ्तारी, इसके बाद इनके जो है करीबी आप कह सकते हैं तृणमूल Congress के पार्थ चैटर्जी की हम ये बात कर रहे हैं। साथ ही अब जो है ये संजय राउत की बात कर रहे हैं ये, और ये सभी लोग जिनकी ये तरफ से ये बोल रहे हैं कि देश भर के नेताओं की गिरफ्तारी हो रही है, उन देश भर के नेताओं की गिरफ्तारी, उनसे जो पूछताछ वो घोटालों को लेकर हो रही है। Satyendra Jain के ऊपर भी घोटालों को लेकर जांच चल रही है, मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है जिसके वजह से आज वो जेल के सलाखों के पीछे हैं। साथ ही अगर संजय राउत की बात करें तो उनके ऊपर भी एक हजार चौंतीस करोड़ का घोटाले का मामला है जिसमें ED को सबूत मिले हैं और यही कारण है कि कोर्ट अंधी नहीं है। कोर्ट ने सबूतों को देखते हुए बाईस तक, बाईस तारीख तक उनकी रिमांड बढ़ा रखी है। यानी संजय राउत के खिलाफ भी मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ा हुआ, घोटाले से जुड़ा हुआ मामला है। पार्थ चैटर्जी की जो बात हो रही है, पार्थ चैटर्जी भी एसएससी घोटाले में कई हजार करोड़ रुपए का गबन करने का उनके ऊपर भी आरोप लगा हुआ है और इसी वजह से उनकी गिरफ्तारी हो रही है। और गिरफ्तारी कोई सरकार या सरकार के खुद Modi जी या कोई पार्टी के नेता आके नहीं करते, गिरफ्तारी ED, सीबीआई और पुलिस ऑफिसर द्वारा की जाती है और वो भी पुख्ता सबूत होने के बाद। अभी जो है Congress की बात करें तो राहुल गांधी का ये, Sonia Gandhi का ये, इनसे बुलाकर लगातार ED पूछताछ कर रही है। इनसे भी नेशनल हेराल्ड से जुड़ा हुआ मामला है, छानबीन लगातार जारी है जिसे लेकर ये प्रदर्शन कर रहे हैं। तो साफ तौर पर आज के वक्त में विपक्ष के जितने भी नेता हैं जिनके ऊपर कार्रवाई हो रही है या फिर जिनकी गिरफ्तारी हुई है, उनके ऊपर कई हजार करोड़ रुपए का गबन करना, स्कैम करना, घोटाले करने का आरोप है, इसके बाद ही इनकी गिरफ्तारी की जा रही है, क्योंकि जो गिरफ्तार कर रहे हैं वो भी कोर्ट के सामने जवाबदेही है, उन्हें भी जवाब देना पड़ेगा। और खासकर तब जब आप किसी वरिष्ठ आदमी पे, वरिष्ठ नेता पे, वरिष्ठ मंत्री पे, किसी बड़े उद्योगपति पे, बड़े कॉर्पोरेट पर, कॉर्पोरेटर पे भी, अगर बिल्डर पे भी हाथ डालते हैं, एक आम इंसान को भी अगर आप गिरफ्तार करते हैं तो उसके पीछे का वाजिब कारण आपको कोर्ट के सामने पेश करना होता है। यानी आप कोर्ट के सामने रिस्पॉन्सिबल है इसका रीजन बताने के लिए कि आखिर आपने इस व्यक्ति को या इस मंत्री को, इस नेता को क्यों गिरफ्तार किया है, और कोर्ट उस पर अपना वर्डिक्ट सुनाती है। इसमें किसी भी सरकार या किसी भी तरीके से किसी पार्टी का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है, बल्कि जो व्यक्ति होते हैं जिनके घोटालों से कनेक्शन होते हैं, घोटालों से जुड़े जब तथ्य सामने आते हैं उन पर कार्रवाई होती है, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि वो कौन सी पार्टी, कौन सी नेता, कौन से जो है बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर arvind kejriwal जो खुद भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन में अन्ना हजारे के साथ थे, ये arvind kejriwal जो भ्रष्टाचार को लेकर हमेशा बयानबाजी करते नजर आते हैं, वही arvind kejriwal आज भ्रष्टाचारी नेताओं के जेल जाने पर बौखला गए हैं। वही arvind kejriwal आज भ्रष्टा-, भ्रष्टाचारी नेताओं के जेल की सलाखें होने के पीछे जो है कारण आज के वक्त में सरकार को बता रहे हैं। वही arvind kejriwal जो कभी भ्रष्टाचार को अपने पार्टी में अपने से दूर रखने की बात करते थे, उनका खुद का नेता भ्रष्टाचार के आरोप में ही जेल की सलाखों के पीछे है। और वही arvind kejriwal जो कभी सच कट्टा जो है ईमानदारी की बात करते थे, वो आज भ्रष्टाचारियों के लिए एक के बाद एक का ट्वीट करते नजर आ रहे हैं। तो एक बार फिर जान लीजिए, arvind kejriwal ने ट्वीट करके लिखा है कि ये लोग देश भर के नेताओं को गिरफ्तार कर रहे हैं। हमने आपको बता दिया कि कौन से नेता की बात हो रही है। उन्होंने कहा व्यापारियों पर रेड हो रही है, कौन से व्यापारियों पर रेड हो रही है इसके बारे में भी हमने आपको बताया। उद्योगपति पर रेड हो रही है, आम लोगों को धमकाया डराया जा रहा है। अभी आम लोग कौन है, ये आम लोग कौन है जिन्हें डराया धमकाया जा रहा है? अब ये बताइए, Delhi में जिस तरीके से अभी हाल में आलम देखने के लिए मिला, जिस तरीके से बुलडोजर की कार्रवाई हुई है, आम लोगों का डेफिनेशन या aam aadmi party के नेता arvind kejriwal को ही पता होगा कि ये कौन से आम आदमी की बात कर रहे हैं जो कि वोट देकर BJP को सत्ता में ला रही है, उसे BJP क्या धमका रही है? क्या उसे जो है BJP डरा कर वोट हासिल कर रही है? ये जो इनकी बातें हैं कि आम जनता को डराया धरा, इसका क्या कोई सबूत है इनके पास? इसको लेकर क्या उनके पास जो है किसी तरीके का कोई तथ्य प्रमाण है? ये कहते हैं कि आम लोगों को धमकाया डराया जा रहा है, आम लोगों को शराब बांटने की जो आप जो आपने मुहिम चालू की है उसका क्या? तो ये इन्होंने कहा है कि डराया धमकाया जा रहा है, किसी दोस्त के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। किसी दोस्त के खिलाफ अगर एक्शन नहीं लिया जा रहा है तो अभी जिस तरीके से त्यागी पर एक्शन, जो अपने आप को BJP नेता बताया करते थे, लेकिन उन पर भी एक औरत के साथ मिसबिहेव करने को लेकर एक्शन लिया गया, आखिर वो क्या था? BJP के कौन से ऐसे नेता है जिन पे अगर कोई गलती या फिर करप्शन का मामला है तो उन पर जो है एक्शन नहीं लिया जा रहा है या उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की जा रही है। हाल ही फ़िलहाल में एकदम Delhi से सटा हुआ उत्तर प्रदेश है, यहाँ पर खुद के ही नेता मंत्रियों को इसीलिए Yogi आदित्यनाथ ने बर्खास्त कर दिया क्योंकि उनके खिलाफ कई सारे कंप्लेन्स आए थे और वो सही तरीके से काम नहीं कर रहे थे, जिससे नाराज़ होकर उन्होंने पार्टी को भी छोड़ दिया, लेकिन उस पर भी Yogi आदित्यनाथ की तरफ़ से एक्शन लिया गया। तो arvind kejriwal या तो देखते नहीं है या तो उनके बारे में इसको जानकारी नहीं है और नहीं तो ये काफ़ी ज़्यादा दोस्तवाद और परिवारवाद में बिलीव करते हैं, जिसका वजह से उन्हें लगता है कि हर पार्टी जो है दोस्तवाद और परिवारवाद को जो है बढ़ावा देती है। उन्होंने कहा, कहा केवल भारतवाद होगा। भारतवाद की बात करने वाले मुख्यमंत्री, Delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को यही नहीं पता कि भारत 15 अगस्त को आज़ाद हुआ था और उन्होंने 14 अगस्त के दिन सभी को तिरंगा फहराने की बात कही। उन्होंने तिरंगा अभियान चलाने के लिए 14 अगस्त का दिन चुना और इसे लेकर भी उन पर कई सारे सवाल खड़े किए गए थे। तो ये arvind kejriwal का बयानबाजी है। arvind kejriwal ये कह रहे हैं, arvind kejriwal पे जो जो उन्होंने ये ट्वीट किया है, इस ट्वीट को कोट करते हुए BJP नेता कपिल मिश्रा ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि जो नेता गिरफ्तार हो रहे हैं सबके करप्शन से लड़ने के नाम पर ही आम आदमी बटे, जो aam aadmi party है बनाई गई थी, आज उन्हीं भ्रष्ट नेताओं की गिरफ्तारी पर aam aadmi party छाती पीटने लगी है। ये गिरगिट, ये गिरगिटानंद, इन सबको ईमानदार घोषित कर दो। जनता जानती है kejriwal आजकल भ्रष्टाचारियों को क्लीन चिट देने का धंधा करते हैं। तो साफ तौर पर देख सकते हैं यहाँ पर जो क्लीन चिट की बात है, तो आपको बता दें कि उन्होंने कहा था कि कट्टर ईमानदार है, पद्म विभूषण उन्हें देना चाहिए, किसी भी तरीके की कोई गलती नहीं की है, वो बाहर निकल कर आएंगे। एक एजेंडा भी चलाया था उन्होंने कि मारपीट हुई ED के कस्टडी में उनके साथ, ये देखिए फोटो, फोटो को लेकर पूरा प्रोपेगेंडा चलाया था। उन्होंने खुद के एलजी के खिलाफ भी अपने ऑफिशियल aam aadmi party के Twitter हैंडल पर ट्वीट कर दिया, भ्रष्टाचार एलजी, इनके वजह से, इनके भ्रष्टाचार से BJP के जो मित्रों हैं, जो उनके दोस्त हैं, उन्होंने करोड़ों रुपए का फायदा हुआ है और उसके बाद फिर उसे डिलीट भी कर दिया। तो ये arvind kejriwal है जिनका आंकड़ा दो महीने में बढ़ जाता है। कभी कहते हैं बारह लाख नौकरियां दी, कभी कहते हैं दस लाख नौकरियां दी, लेकिन आरटीआई में खुलासा हुआ है महज तीन हजार कुछ नौकरियों का। तो साफ तौर पर यह arvind kejriwal की बयान है जो बहुत कॉन्फिडेंस के साथ जो है ऐसी बातें कहते हैं जो कि प्रूफ के साथ गलत होते हैं। तो यह arvind kejriwal है और यह arvind kejriwal की राज, राजनीति है जो पल दो पल जो है बदलती रहती है सिचुएशन के हिसाब से। Delhi में कुछ और, Delhi में शराब के ठेके खोलते हैं तो पंजाब में जाकर नशा मुक्त करने की बात कहते हैं। तो ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला जो है बड़ा विस्तार से बताया है कि क्या कुछ arvind kejriwal ट्वीट कर रहे हैं, क्यों इन्हें आज के वक्त में इतनी तकलीफ हो रही है गिरफ्तारियों से, और वो भी विपक्ष के नेताओं से, अपने मंत्रियों की गिरफ्तारी से जो भ्रष्टाचार में लिप्त है। और इस पर क्या कुछ प्रतिक्रिया देखने के लिए मिली BJP की तरफ से, इसके बारे में भी हमने आपको जानकारी दी है। तो ऐसे में अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।